ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं विभाष कुमार झा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में अधिक उपज, जलवायु अनुकूल और जैव सशक्त फसलों की एक सौ नौ किस्में जारी की। राजधानी रायपुर में कल हाथियों के संरक्षण और संवर्धन पर विश्व हाथी दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेन्द्र यादव होंगे शामिल। प्रदेश के शासकीय स्कूलों में बच्चों को मिड डे मील से पहले पौष्टिक नाश्ता दिया जाएगा। कोरबा जिले के पौड़ी उपरोड़ा में आयोजित कार्यक्रम में वाणिज्य उद्योग और श्रम मंत्री लखनलाल देवांगन करेंगे शुभारंभ। और दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच हुई मुठभेड़ में एक लाख रूपए का इनामी माओवादी मारा गया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली के भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में अधिक पैदावार वाली जलवायु अनुकूल और जैव सशक्त फसलों की एक सौ नौ किस्में जारी की। इन किस्मों में इकसठ फसलें शामिल हैं, जिनमें चौंतीस खेती की तथा सत्ताईस बागवानी की फसलें हैं। खेती की फसलों में बाजरा, तिलहन, दलहन, गन्ना, कपास और अन्य फसलों के बीज शामिल हैं। वहीं बागवानी फसलों में फल, सब्जी, कंदमूल, मसाले, फूल और औषधीय पौधों के बीज हैं। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने किसानों और वैज्ञानिकों से बातचीत भी की। नई फसल किस्मों पर प्रधानमंत्री ने कहा कि इनसे कृषि में मूल्यवर्धन होगा। किसानों ने कहा कि नई किस्मों से उनके खर्चों में कमी आएगी और पर्यावरण पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास निर्माण कार्यों में तेजी लाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने अधिकारियों से कार्य योजना बनाकर समय सीमा में काम पूरा करने को कहा है। उप मुख्यमंत्री ने यह बात रायपुर में प्रदेश के सभी मुख्य कार्यपालन अधिकारियों की बैठक में कही। बैठक में उन्होंने पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत चल रहे कार्यों की समीक्षा भी की। उप मुख्यमंत्री ने सभी सीईओ से कहा कि शासन की सभी योजनाएं धरातल पर दिखाई दें। श्री शर्मा ने प्रत्येक जिले के स्वीकृत, पूर्ण और अपूर्ण आवासों की स्थिति की जानकारी ली। बैठक में उप मुख्यमंत्री ने पीएम जनमन योजना, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, अमृत सरोवर, भारत नेट और ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत चल रहे कार्यों की भी समीक्षा की। वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने कहा है कि प्रदेश में 22 नालंदा परिसर जल्द शुरू किए जाएंगे। इनमें रायगढ़ भी शामिल है। इसके साथ ही अगले महीने से रायगढ़ में प्रयास आवासीय विद्यालय प्रारंभ हो जाएंगे। इसमें विद्यार्थी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की निःशुल्क तैयारियां कर सकते हैं। ये घोषणा वित्त मंत्री ने कल रायगढ़ में साहू समाज द्वारा आयोजित प्रतिभा सम्मान समारोह और करियर मार्गदर्शन कार्यक्रम में की। इस दौरान उन्होंने समाज के चौरासी प्रतिभावान बच्चों को शील्ड और प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित भी किया।
हर घर तिरंगा अभियान के तहत प्रदेश में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में राजनांदगांव में भारतीय जनता पार्टी की युवा मोर्चा द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई, जिसे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने झंडी दिखाकर रवाना किया। वहीं वित्त मंत्री ओपी चौधरी रायगढ़ जिले के छींस गांव में हर घर तिरंगा अभियान के तहत आयोजित कार्यक्रम में शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान गांव के युवाओं और बच्चों ने रैली निकाली और स्व सहायता समूह की दीदियों ने मानव श्रृंखला बनाकर तिरंगे का सम्मान किया। इस अवसर पर वित्त मंत्री ने ग्रामीणों, युवाओं और बच्चों को स्वाधीनता सेनानियों तथा वीर सपूतों की भावनाओं का सम्मान करने और देश की प्रगति के लिए समर्पित रहने की शपथ दिलाई। उधर मुंगेली जिले के विकासखंड मुंगेली, पथरिया और लोरमी के विभिन्न स्कूलों में हर घर तिरंगा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान विद्यार्थियों, शिक्षकों, एनसीसी और एनएसएस कैडेटों ने तिरंगा रैली निकाली। वहीं जिले में कल तिरंगा और मैराथन दौड़ का आयोजन भी किया जाएगा। इधर हर घर तिरंगा अभियान के तहत मोहला मानपुर जिले के पंचायत खुर्सी टिकुल, भेड़सेना, आमाटोला, केसला, अरजकुंड, हितागुटा, हालमकोड़ो में तिरंगा रैली, तिरंगा दौड़, शपथ ग्रहण जैसे कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस दौरान आमजनों को राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का वितरण भी किया गया। विश्व हाथी दिवस के अवसर पर राजधानी रायपुर में कल हाथियों के संरक्षण और संवर्धन पर विश्व हाथी दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेन्द्र यादव होंगे। वहीं मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और वन मंत्री केदार कश्यप विशिष्ट अतिथि के रूप में इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। कार्यक्रम में केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के वन महानिदेशक जितेन्द्र कुमार भी हिस्सा लेंगे। इसका आयोजन केंद्रीय पर्यावरण, वन तथा जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और छत्तीसगढ़ के वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के संयुक्त तत्वावधान में किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री भूपेन्द्र यादव अपने रायपुर प्रवास के दौरान तेरह अगस्त को नंदनवन जंगल सफारी में एक पेड़ मां के नाम अभियान के अंतर्गत पौधारोपण करेंगे, साथ ही स्कूली छात्राओं से संवाद भी करेंगे। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
Chhattisgarh की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। प्रदेश के शासकीय स्कूलों में बच्चों को मिड डे मील से पहले पौष्टिक नाश्ता दिया जाएगा। इसकी शुरूआत एनटीपीसी के जमनीपाली स्थित शासकीय प्राथमिक और माध्यमिक शाला में कल होगी। पोषण आहार नाश्ता कार्यक्रम में वाणिज्य उद्योग और श्रम मंत्री लखनलाल देवांगन शामिल होंगे। पहले चरण में कोरबा विधानसभा और पौड़ी उपरोड़ा ब्लॉक में योजना की शुरूआत की जा रही है। गौरतलब है कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मिड डे मील के साथ सरकारी या सहायता प्राप्त स्कूलों में बच्चों को नाश्ता मुफ्त मुहैया कराने का प्रावधान रखने का भी प्रस्ताव है। इसके तहत स्कूली बच्चों को स्कूल पहुंचते ही पोषक तत्वों से भरपूर नाश्ता दिया जाना है। जांजगीर चांपा जिले के लछनपुर में स्वाइन फ्लू के दो नए मरीज मिले हैं। बीते दिनों दो महिलाओं की मौत के बाद कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग में ये दोनों मरीजों का पता चला, जिन्हें होम आइसोलेट किया गया है। स्वास्थ्य विभाग इनकी सेहत पर लगातार निगरानी रख रहा है। बलौदाबाजार जिला अस्पताल को स्वास्थ्य सुविधाओं में बेहतर कार्य के लिए राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र मिला है। अस्पताल में दी जा रही पंद्रह विभागों की सेवाओं का दिल्ली से आई राष्ट्रीय जांच टीम ने तीन दिनों तक निरीक्षण किया। इसके बाद जिला अस्पताल को प्रमाण पत्र जारी किया गया। स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने अस्पताल को मिली इस उपलब्धि के लिए बधाई दी है। गौरतलब है कि जिला अस्पताल को इससे पहले भी ये प्रमाण पत्र मिल चुका है। छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला सांसद मिनी माता की आज पुण्यतिथि है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने राजनांदगांव के नया बस स्टैंड स्थित सतनाम भवन में मिनीमाता की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह, सांसद संतोष पांडेय, विधायक गुरु खुशवंत साहेब सहित अनेक जनप्रतिनिधि और नागरिक उपस्थित थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मिनीमाता ने अपना पूरा जीवन मानव सेवा के लिए समर्पित कर दिया। उन्होंने दलितों के अधिकारों के साथ ही बाल विवाह और दहेज प्रथा के विरोध में समाज से लेकर संसद तक अपनी आवाज उठाई थी। दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच हुई मुठभेड़ में एक लाख रूपए का इनामी माओवादी मारा गया है। मिली जानकारी के अनुसार डीआरजी और बस्तर फाइटर्स की टीम करीब पंद्रह माओवादियों के होने की सूचना पर गश्त पर निकली हुई थी। इसी दौरान गुमलदार, गिरसापारा और कारकावाड़ा के जंगल में माओवादियों ने सुरक्षा बलों पर फायरिंग शुरू कर दी। जवानों ने भी जवाबी कार्रवाई की। इस मुठभेड़ में मिलिशिया प्लाटून कमांडर पल्लेवाया मारा गया। सुरक्षा बलों ने घटनास्थल से माओवादी का शव, बीजीएल लॉन्चर, बीजीएल सेल विस्फोटक, आईईडी, वर्दी सहित माओवादी सामग्री बरामद की है। बिलासपुर कलेक्टर अविनाश शरण ने मटियारी के सरकारी स्कूल की छात्राओं से बर्तन धुलवाने की शिकायत मिलने के बाद स्कूल की दो शिक्षिकाओं को निलंबित कर दिया है। वहीं कलेक्टर ने इस मामले में मटियारी हाई स्कूल के प्रभारी प्राचार्य, बिल्हा के विकासखंड शिक्षा अधिकारी और विकासखंड स्रोत समन्वयक को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। कलेक्टर ने इस मामले की प्राथमिक जांच के आधार पर मटियारी प्राथमिक शाला में पदस्थ प्रधान पाठक और पांच शिक्षकों को बिल्हा से अन्य विकासखंडों में पदस्थ करने के निर्देश भी दिए हैं। साथ ही स्कूल के सफाईकर्मी को सेवा से अलग कर दिया गया है।
गौरतलब है कि इस मामले में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने नाराजगी व्यक्त करते हुए कलेक्टर को कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। अब कुछ खबरें संक्षिप्त में सुन लीजिए। वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने रायपुर के डिप्टी रजिस्ट्रार मंजूषा मिश्रा, तत्कालीन डिप्टी रजिस्ट्रार सुशील देहरी और दुर्ग के तत्कालीन डिप्टी रजिस्ट्रार शशिकांत पात्रे को गलत पंजीयन और सरकार को राजस्व का नुकसान पहुंचाने के मामले में निलंबित कर दिया है। भाजपा महिला मोर्चा द्वारा आज रायपुर स्थित प्रदेश भाजपा कार्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में सावन मेले का आयोजन किया गया। इसमें मुख्य अतिथि के रूप में हरियाणा की पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल, भाजपा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सरोज पांडेय, लता उसेंडी और महिला बाल विकास मंत्री लक्ष्मी राजवाड़े शामिल हुईं। जांजगीर चांपा के बलौदा क्षेत्र के छाता जंगल में जंगली हाथी विचरण कर रहे हैं। वन विभाग ने जंगली हाथी को खदेड़ने के लिए बिलासपुर के अचानकमार से कुमकी हाथी को बुलवाया है। और जांजगीर चांपा जिले के अमोदा गांव में डायरिया के चार नए मरीज मिले हैं। गांव में स्वास्थ्य विभाग शिविर लगाकर मरीजों की जांच कर रहा है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में अधिक उपज, जलवायु अनुकूल और जैव सशक्त फसलों की एक सौ नौ किस्में जारी की। राजधानी रायपुर में कल हाथियों के संरक्षण और संवर्धन पर विश्व हाथी दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेन्द्र यादव होंगे शामिल। प्रदेश के शासकीय स्कूलों में बच्चों को मिड डे मील से पहले पौष्टिक नाश्ता दिया जाएगा। कोरबा जिले के पौड़ी उपरोड़ा में आयोजित कार्यक्रम में वाणिज्य उद्योग और श्रम मंत्री लखनलाल देवांगन करेंगे शुभारंभ। और दंतेवाड़ा जिले में सुरक्षा बलों और माओवादियों के बीच हुई मुठभेड़ में एक लाख रूपए का इनामी माओवादी मारा गया। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।